गुजरात की राजकोट लोकसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी ने केंद्रीय मंत्री पुरषोत्तम रूपाला को कैंडिडेट बनाया है। हालांकि परषोत्तम रूपाला ने रजवाड़ों को लेकर दिए हुए विवादास्पद बयान के बाद क्षत्रिय समाज का उनके प्रति आक्रोश दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। परषोत्तम रूपाला ने अब तक तीन बार क्षत्रिय समाज से माफी मांग ली है। क्षत्रिय समाज के बीजेपी नेताओं ने क्षत्रिय समाज संकलन समिति के साथ बैठक करके समाज को मनाने की कोशिश की है, लेकिन अब तक ये कोशिश और परषोत्तम रूपाला की माफी सीधे तौर से कहीं ना कहीं कोई भी प्रकार का समझौता होता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है। इस बीच क्षत्रिय समाज का जो आक्रोश है वो गुजरात के अलग अलग जिलों में देखने को मिल रहा है। क्षत्रिय समाज के युवाओं के द्वारा अलग अलग बैनर पोस्टर रूपाला के खिलाफ लगाए जा रहे हैं और इसी बीच क्षत्रिय समाज की तरफ से सीधे तौर पर बीजेपी को एक ही बात कही जा रही है कि उन्हें परषोत्तम रूपाला कैंडिडेट के तौर पे मंजूर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी परषोत्तम रूपाला के अलावा किसी और को कैंडिडेट बनाए। सीधे तौर पे क्षत्रिय समाज का जो आक्रोश है वो परषोत्तम रूपाला के खिलाफ है, किसी पार्टी के तरफ उनका आक्रोश नहीं है। ये स्पष्ट संकलन समिति की तरफ से बता दिया गया है। इस बीच क्षत्रिय समाज को अलग अलग जगह से समर्थन प्राप्त हो रहा है। अगर करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात की जाए तो महिपाल सिंह मकराना कल अहमदाबाद पहुंचे, उन्होंने अपना जो समर्थन था वो घोषित किया। इसी बीच आज की अगर बात की जाए तो आज भी उत्तराखंड से आरजेपी के राष्ट्रीय संयोजक शेर सिंह खुद अहमदाबाद पहुंचे और उन्होंने सीधे तौर से कहा है कि समाज एक ही मांग कर रहा है जो बीजेपी को माननी चाहिए। अगर रूपाला को भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट बनाए रखती है तो एक बात साफ हो जाती है कि बीजेपी का भी रूपाला ने जो स्टेटमेंट दिया है वही स्टैंड है। इस बात को लेकर पूरा क्षत्रिय समाज अब बीजेपी के प्रति अपना आक्रोश व्यक्त कर रहा है। अहमदाबाद के धंधुका में भी एक महासम्मेलन का आयोजन हुआ है, राजकोट में भी एक महारैली का आयोजन हो चुका है। हालांकि बीजेपी को अब कहीं ना कहीं क्षत्रिय समाज का ये आक्रोश जो है कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में भारी न पड़ जाए, इसका भी डर सता रहा है, जिसको लेकर बीजेपी के गृह राज्य मंत्री हर्ष संघवी की अगुवाई में गांधीनगर में एक बैठक भी हुई है, जिसमें क्षत्रिय समाज के जो बड़े नेता हैं उनसे बातचीत की जा रही है। क्षत्रिय समाज के बड़े नेताओं को कहा जा रहा है कि वो क्षत्रिय समाज संकलन समिति के पास पहुंचे और परषोत्तम रूपाला ने अब तक अपना जो बयान विवादित दिया है उसको लेकर तीन बार माफी मांगी है, इसलिए परषोत्तम रूपाला को माफ कर लिया जाए। भारतीय जनता पार्टी का भी एक स्टैंड कहीं ना कहीं अब तक बहुत ही क्लियर दिख रहा है कि वो परषोत्तम रूपाला को ड्रॉप करने की फिराक में नहीं है। परषोत्तम रूपाला राजकोट में अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं। राजकोट से चुनाव प्रचार करने के साथ ही वो सूरत में भी जाके चुनाव प्रचार कर रहे हैं और उनको कहीं ना कहीं बीजेपी कैंडिडेट बनाए रखे हैं, इसलिए क्षत्रिय महिलाओं में भी आक्रोश दिखा है। क्षत्रिय महिलाओं ने दो दिन पहले जौहर करने की चेतावनी भी दी थी, जिसको लेकर गुजरात पुलिस ने तमाम जो जौहर करने की चेतावनी देने वाली महिलाएं थी उनको नजरकैद भी किया है। हालांकि गुजरात में जिस प्रकार से बीजेपी को अपने ही कहीं ना कहीं कैंडिडेट का विरोध अपने ही कार्यकर्ताओं से सामना करना पड़ा है। ऐसे में परषोत्तम रूपाला को क्षत्रिय समाज का भारी आक्रोश सहने की स्थिति जो है यहाँ पे उत्पन्न हुई है। आने वाले दिनों में यही देखना होगा कि जब अब एक के बाद एक अलग अलग जिलों में महासम्मेलन क्षत्रिय समाज कर रहा है, क्षत्रिय समाज के तरफ से अगर बात की जाए तो जिस प्रकार से राजस्थान और उत्तराखंड के आरजेपी के राष्ट्रीय संयोजक शेर सिंह शेखावत की तरफ से भी जब अब उनको कहीं ना कहीं अपना समर्थन जारी किया गया है, तो आने वाले दिनों में क्षत्रिय समाज के बीजेपी नेता किस प्रकार से इस मामले को निपटाने के लिए आगे आते हैं या क्षत्रिय समाज अपनी बात भारतीय जनता पार्टी को मनवाने में सफल रहती है, ये देखना होगा। इस बीच भारतीय जनता पार्टी के राजकोट के कैंडिडेट और केंद्रीय मंत्री परषोत्तम रूपाला ने अपना चुनाव प्रचार जारी रखा है और उन्होंने कहा है कि आने वाले एक या दो दिन में वो बताएंगे कि वो कब अपना दा, उम्मीदवारी दाखिला सबमिट करने के लिए जा रहे हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं आक्रोश लगातार क्षत्रिय समाज का पुरुषोत्तम रूपाला को लेकर बढ़ रहा है। भारतीय जनता पार्टी भी फिलहाल रूपाला को बदलने के मूड में दिखाई नहीं पड़ रही है। हालांकि ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने अब सारी जो बातें हैं वो रूपाला पे छोड़ दी है। रूपाला अगर चुनाव लड़ना चाहते हैं तो इस परिस्थितियों परिस्थिति में अगर राजकोट की बात की जाए तो पाटीदार के वोट जो कि महत्वपूर्ण साबित होते हैं और पाटीदार के वोट बड़ी संख्या में राजकोट में है, तो पुरुषोत्तम रूपाला अगर कैंडिडेट के तौर पर रहते हैं तो उनको हरा पाना राजपूत समाज के लिए बहुत मुश्किल साबित होगा। हालांकि गुजरात की दो सीट और गुजरात के बाहर राजस्थान और उत्तर प्रदेश में क्षत्रिय समाज का आक्रोश अगर बढ़ता है तो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक मुसीबत साबित हो सकता है। अहमदाबाद से कैमरा पर्सन प्रीतेश रावल के साथ अतुल तिवारी, Chunav Aaj Tak.